लो, इंडियाज लीडिंग सोशल मीडिया प्लाटफर्म है तो देर किस बात की है, जाइए डाउनलोड कीजिए हेलो एप एंड पाए मौका फेमस बनने का एक गाउ में मीना और राजू नाम के भाई बहन रहते थे उस गाउ में आए दिन चोरियां हो रही थी पर गाउ वाले चोर को बकड नहीं पा रहे होते एक दिन राजू के घर भी चोरी हो जाती है पर इस बार पैसों के साथ साथ उसकी बेहन भी गाइब होती है भीवा भाई, मेरी बेहन ना पता है, सुमेच से नहीं मिल रही अब मैं क्या करूगा माँ पिता जी उसे मेरे भरों से ही तो जोड़के गए थे राजू की रोने की आवाज सुनकर सब गाउवाले वहां आ जाते है का कह रहे हो भाई, चलो अभी धरोगा को जाकर रपत लिखा आते है भाई, उसका क्या फाइदा, कई लोगों ने कई बार तो रपत लिखा दी, क्या हुआ चलो, मुखिया जी के पास ही चलते है तुम्हारी बहन कहा ला पता हो गई, अरे भाईयों तुम परेशान मत हो मैं आज ही एक खुफिया आदमी को उस चोर को पकड़ने के काम पर लगा दूँगा फिर मुखिया एक जखीरा नाम के आदमी को रात में जासूजी करने को कहता है जखीरा की चोर को पकड़ा जा सके और राजू की बहन कहा है ये पता लगाया जा सके फिर रात होते ही जखीरा पहरा देने लगता है और वो देखता है कि एक आदमी मुखोटा लगा कर आता है और एक लाश फेक कर जाने लगता है जखीरा उसे रंगे हाथों पकड़ लेता है इतने में सब गाउवाले बाहर आ जाते हैं और उस चोर की लाठियों से पिचाई करने लगते है अरे ये लाश तो मेरी बहन भी ना किया अरे चाइड डाल तुने मेरी बहन के जात क्या किया तुने तो इसे मार ही दिया मैं तुझे नहीं झोड़ूगा आरे भाईयों मुझे मत मारो मुझे नशे की आदत है इसलिए मैं ये मुखोटा लगा कर चोरी करता था उस दिन तुम्हारी बेहन ने मुझे चोरी करते देख लिया था और तुम्हारी खुबशुरत बेहन को देखकर मेरी नियत खराब हो गई इसलिए मैं उसको उठा के ले गया था अरे तरिंदे मैं तुझे जिन्दा नहीं छोड़ूगा रुको राज्यू इसको ऐसी सजा मिलनी चाहिए जिससे कोई और कभी किसी लड़की की तरफ बुरी नजर ना डाले इसके दोनों हाथ काट डालो पियक कड़ कहीं के काट दो इसके हाथ पिर सब गावाले मिलकर उस चोर के दोनों हाथों को काट देते हैं पिर वो हाथ कटा चोर भाग जाता है और घने जंगल तक पहुचता पहुचता मर जाता है कुछ दिन बीच जाते हैं और फिर उस हाथ कटे चोर की लाश में जाना जाती है जरावनी जरावनी आवाजें आने लगती है और वो चोर हैवान बन जाता है तब ही जंगल की रास्ते से एक आदमी गुजर रहा होता है वो हैवान उसे मान कर उसके हाथों को काट कर अपने शरीर पर लगा लेता है मेरे हाथ मुझे वापस मिल गए गाओं वालों तुमने मुझे बेरहमी से मारा अब मैं तुम्हें नहीं छोड़ूंगा फिर वो भूद गाओं वापस जाता है और एक आउरत को पकड़ लेता है सुन्दर बहुत सुन्दर आउरत हो तुम चलो मेरे साथ मेरी रानी अरे अरे मेरी पतनी को क्यों पकड़ रखा है छोड़ रहे ये मेरी डिरीम गर्ल है भाई जी मुझे बचा लीजे ये तो उसी आदमी का भूत है जिसने राजु की बहन मीना को मारा था ये जिन्दा कैसे हो गया जी तुमने मुझे बहुत बुरी मौत दी अब मैं किसी को नहीं छोड़ूंगा और एक कैसा नहीं छोड़ेगा छोड़ हमरी पतनी को ले छोड़ दिया अब तुझे पकड़ लेता हूँ आजा आजा तब ही वो हैवान भीमा के हाथों को भी काट कर अपने शरीर में लगा लेता है और फिर सब गाउवाले आजाते हैं वो सब उस चोर को हैवान बने देखकर बहुत डर जाते हैं अब उसके चार हाथ हो चुके होते हैं वो बहुत ही जरावना लग रहा होता है अरे भाई राजू ये तो वही चोर है जिसके हमने हाथ काटे थे अरे ये भूत कैसे बन गया अब तो इसमें बहुत सक्ती आ गई होगी अब हम इसका सामना कैसे करेंगे सब गाउँ वाले डर के मारे इधर उधर भागने लगते हैं और डर के मारे राजू की घर में घुज जाते हैं और हैवान राजू की घर का दर्वाजा पीटने लगता है अरे मूर्ख राजू दर्वाजा खो मैं तुम सब के हाथों को काट कर अपने शरीर में जोड दूगा और कई सारे हाथों वाला बन जाओंगा सब से शक्ति शाली बन जाओंगा और फिर तुम सब की पत्रियां भी मेरी तासी होंगी एक लड़की के लिए तुमने मेरे हाथों को काट कर मुझे मरने के लिए छोड़ दिया था ना अब काउं की कोई लड़की और और अहरत नहीं बचेगी निकलो बाहर अरे भाई राजू हम इस हैवान का सामना नहीं कर सकते भाई इसमें भूतिया ताकतें आ गई हैं हम इस इनसान इस हैवान का सामना कैसे करेंगे राजू और सब गावाले बहुत डर जाते हैं उन्हें कुछ समझ में नहीं आ रहा होता कि अब इस हैवान से अपनी जान कैसे बचाई जाए तब ही हैवान राजू की घर का दिर्वाजा तोड़ कर अंदर आ जाता है अब कहां भागोगे? मैं बहुत भूका हूँ तुम सब को कच्चा ही खा जाओंगा अरे भाई राजू ये हैवान तो हमारे सामने ही कड़ा है भाई अब क्या करें? आप चिंता मत किजिए आप मेरे साथ आईए फिर राजू और सब गावाले राजू की घर में बने मंदिर वाले कमरे में चले जाते हैं वो हैवान भी उनके पीछे जाता है लेकिन उस मंदिर वाले कमरे में जैसे ही वो जाने लगता है उसके पैरों में आग लगने लगती है और वो पीछे हट जाता है अरे ये क्या? बाहर निकलो! कमबक्त मारो! बाहर निकलो! वो गुस्से के मारे गुराने लगता है कोई बात रही सिर्फ तुम ही थोड़ी हो इस गाओं में इतना बोल कर वो और किसी का दर्वाजा पीटने लगता है और दर्वाजा तोड़ कर अंदर चला जाता है और उसके हाथों को भी काट कर अपने शरीर में जोड लेता है ये सब कुछ राजू अपने घर की खिड़की से देख रहा होता है मैं अभी जाता हूँ इस हैवान को मारने वैसे भी इसने मेरी बेहन को बेमौत मार दिया मैं इसको नहीं छोड़ूँगा फिर राजू बाहर चला जाता है तब ही हैवान राजू की ओर आने लगता है आओ राजू मुझे तुम्हारा ही इंतजार था तुम्हारी ही वजह से मैं आज color मैं हूँ फिर हैवान राजू की ओर बढ़ने ही लगता है कि उसकी बेहन मेना का भूत वहाँ आ जाता है रुक तू मेरे भाई को मारेगा फिर मीना राजू और उस हैवान के बीच में आकर खड़ी हो जाती है और उस हैवान का गला पकड़ लेती है और उसे जमीन पर गिरा देती है तू मेरे भाई को मारेगा नास पीटे तेरा बेड़ा गवर रखो तूने मेरे साथ बहुत बुरा व्यवहार करके मुझे तो मार दिया लेकिन मैं अपने भाई को तुझे हाथ तक नहीं लगाने दूंगी फिर मेना उस हैवान को रोकने लगती है अरे बैस पूफ लड़की हट जा छोड़ दे मेरे कई हाथ है ये देख तू मेरा सामना नहीं कर पाएगी सामना नहीं कर सकती लेकिन तुझे कुछ दिर रोक तो सकती ही हूँ मेरा बैर तुम वापस आ गई भाई जाओ मैं इस दुष्ट को रोके हुए हूँ आप जाओ आप चल्दी जाओ यहां से अरे भाई वो वापस नहीं आई है वो मीना का भूत है जो बदला लेने आई है अब चल्दी से चलो मेरे साथ फिर मीना उस हैवान को रोकने की कोशिश करती है तब ही राजू भाग कर मंदर जाता है और बाबा को सारी बात बताता है अरे बेटा उसने इतने लोगों के हाथों को अपने शरीर से जोड़ दिया तो वो बहुत शक्तिशाली हो गया है अब हमें उसके उन्ही हाथों को काटना होगा तो ठीक है अब जल्दी चलिए बाबा हम साधारन शस्तर से उसके हाथों को काट नहीं सके उसके लिए माँ की तलवार लेनी होगी सिर्फ माता की तलवार से ही उसके हाथों को काट कर उसे मारा जा सकता है फिर बाबा राजू को माता की तलवार देते हैं और राजू उसे लेकर वापिस गाउं आता है, वहां उस हैवान और मीना के भूत की लड़ाई हो रही होती है हैवान कहीं के मैं आ गया, अब तू नहीं बचेगा, छोड़ मेरी बेहन को अरे, ये क्या खिलोना लेकर आया है, रहने दे, तेरे हाथ ना कट जाएं इस खिलोने से अभी बताता हूं, रुक, तुझे इसकी शक्ती का हैसास नहीं है फिर इतना बोलकर राजू जाता है, और हैवान के हाथें को एक एक करके काटने लगता है क्या आप भी फेमस होना चाहते हैं या ढूंड रहे हैं अपने टैलेंट को शोकेस करने का मौकार तो डाउनलोड कीजिए हेलो एप, लिंक डिस्क्रिप्शन में है, ठैंक यू